अग्यात लगबख जानकारी में 15 से 20 लोग थे और बाकी अग्यात लोगों ने आकर यहां हमला कर दिया रबदाज जी के मूर्ती तोड़ दी गई एक साउंड मसीन अमारे उभा ले गए दोस्तों ये वीडियो आपने देखा ये खबर है उत्तर प्रदेश से जहां रामिराज है जहां योगी जी की सरकार है ये खबर है उत्तर प्रदेश के कानपुर से यहां दलिस समाच के कुछ लोग रविजास जी की कथा करा रहे थे, वहां दर्म के ठेकेदार यानि कि कुछ उच्च जाती के लोग पहुँच गए, उन्होंने वहां जाके इतनी लाठियां भाजी, फाइरिंग की, कुर्सियां टोड़ दी, टेविल टोड़ दी, और डीजे लगबक जानकारी में 15 से 20 लोग थे, और बाकी अज्यात लोगों ने आकर यहां हमला कर दिया, तो इन्होंने फाइरिंग किया, और फाइरिंग करने के बाद में यहां पे गोली चलाई, कम से कम चार राउंड, रबदाज जी के मूर्ती तोड़ दी गई, एक साउंड मसीन हमारी उठा ले गए, कुछ हम लोग कैस रखते हैं, और एक समधान की किताब थी, लगबक तीन जार की, वो किताब उठा कर ले गए, यह उस घटना का वीडियो है, तता कते धरम के जो ठेकदार बने फिरते हैं, उन्हें यह लगता है, कि यह सारा काम जो है करमकांड है, यह जनम से लेके मिर्ती उतरक, शादी, बयाख खुशी गम, यह सारे हमारे कारिये थे, यह कैसे कर सकते हैं, इन्हें किसने अधिकार दिया, इनका काम सिर्फ मेला उठाना है, सम्विधान लागू होने से पहले दलितों को एक ही काम दिया जाता था, आप मेला उठाके फिक के आएं, सम्विधान ने तमाम लोगों को बराबर के अधिकार दिये, डलितों ने भी यह काम छोड़ दिया, ओ तमाम तरह के काम कर रहें, तालीम की शेतर में भी आगे हैं, पहले महलाओको शिक्षा काधिकार नहीं था, जैससे महलाओको शिक्षाक کا अधिकार मेला, आप देखेंगे हर शेत्र में मर्दों के शाना बशाना औरतें भी आपको नजर आ रही है इस घटना की F.I.R. हो गई है उसमें जो नाम है वो मैं आपको पढ़कर बताता हूँ चंद्रभार मिश्रा, गोलू मिश्रा, शिवा मुश्रा, जीतू मिश्रा, अवकोटाला, किंदर मिश्रा, विसंबर मिश्रा, मरीष्टिवारी, विधायक प्यारों यहनी कि अपना दल के यह विधायक के प्यारों हैं और यह सारे ही उच्छ जातिक हैं यह तकलीफ थी कि ब् जिस प्रकार का आरोप और जिस प्रकार का क्रिट्टिय है उसी के अनुरूप फाईयार की धाराइं भी रखी गई है अब तक पांच लोगों के गिरफ्तारी हो गई है यहां पर सुरक्षा के सारे इंतजामाद किये गए है राउंड अकलॉग यहां पर सेक्यूर्टी रखी जाएगी और यह इंशूर किया जाएगा कि कोई फर्दर रीकरेंस यहां पर नोगों के दमाग में नफरत भरी होई है उन्हें से कोई मतलब नहीं मुसल्मान है हिंदू है इस्थिक है इसाई है उन्हें अपना कारिकरम अपना एजिंड़ा आगे बढ़ाना यह उसी की एक बानगी है मतलब नफरत का इतना बोलवाला है कौन कुरसी पे बैठेगा कौन शामयान लगाएगा कौन कथा करेगा कौन किस की पूजा करेगा यह सब अब तथा कथित लोग तैय करने वाले समधान की देश में शायद अब कोई बढ़ वतन नहीं है